बूदा अप्टरनून पाड़को आज हमक्षानाथ में विशेहिंदी दृतिया सत्रा कि शुरुआत हैं कि छात्रों कि दिपावली की सुप्रापनाएं और नए वर्ष का सुपारण में अभ्यवभी अभी अभिवादन आज इकाई एक में हां पत्रयों नायरी पत्र की जो गात आती है कि सभी छात्रा कि इससे जानते हैं कि आज का यूग में मुबाइल बोल्ड जो हमारे सगे सबंदी नित्रव बहुत दूर तर बैठें उसके साथ प्रत्यक्ष बादचीत एक मिनीट में की जाती हैं कि चाहे हमारे इंदुस्तान से दुसरे देशों में वसे हो इन सब के साथ हम इने में ने और ऐसे दूर्ण संज के द्वारा भी दूसरों के समाचार हम जान सकते हैं और पहुंचा सकते हैं इमेर और मॉबाइल पॉन से दूर बैठे हरें पित्रों और हमारे सब्सक्राइब को बातचीत हम एक मिनीट में कर देते हैं फिर भी आज के यूर में पत्रा की इतनी ही फॉर्ण मेंगें जरूरत हैं जो पहले के जमाने थी आज की युद्न minimize में मैंतलब के पहले के जमाने में जब इमेर नहीं था और एक मुबाइल होट नहीं आप एड़ी वोट की व्यवस्ताना दी उस्वक्त हमारे जमांग जो बात करें फुराने जमानी की तो लोग पैदल या गुण्ष्वा या प्रसिक्सिक कि संती दूत कभुतर के द्वारा संद्य सा एक दूस्तियों को भीजा जाता था उस वक्त हम जो संद्य सा भीजते थे अपने संद्य सुनाए तुम लोग बोड़े सुनाओगा कि पहले के जमाने में इस धंक से पत्र यवार किया जता था उसमें बहुत समय व्यतीत होता था लेकिन यहां इस समय व्यतीत होने के बावजुद भी आज पत्र का इतना ही महत्या हैं पत्र जो हैं यह हमारे मित्र परिवार्जनों और अधिकारियों जो छात्र हैं तो उन्हें पार्शालाओं में अपने प्रध्यत पको को भी पत्र लिख कर अपनी बार इस पत्रा में जो बाप करें तो पत्र की कई एसी बादे हैं कि पत्र जादा नहीं होना चाहिए जिससे पंटा लाज पत्र ने जो सब्द का इस्तमार किया बता है ऐसे सब्द होने चाहिए जिसे पुरा विद्राण पत्र में समाज और धंग से अपनी सरल पासा में व्यक्त करना है इस पत्र के जो रूप है इसका हम सभी छात्रों को बताना चाहते हैं कि पत्र लिखन के जो निम्ना देखी प्रूप है रूप का मतलब होता है प्रकार ऐसे दिखा जाए तो उसका तिन प्रकार है इस प्रकार के पत्र में व्यक्ति अपने परिगाहर जनौं ऑर मित्रों को भर्ण निमद्रा-पत्र आता है आटाएं पत्र आता है आसाशन पत्र आता है अनुबती पत्र और प्रात्ठाफ़द्र इसी सरेगी में ही आते हैं तो यह को निमंत्रबत्र किसे जुझे भीचेस साय तुमको पता होगा किसे भी चात्रत की सालगिरा पर अपने मिद्रब जब पंत्र भेजते हो कि अपने सालगिरा पर पंत्र मिद्रब को भेजा जाता आए अपने परिवार तो तुम्हारा मित्र अगर कख्षा में पहला प्राप्ट्र करता है तो भी उसे हम बढ़ाई के मैं बढ़ाई पत्र भीजते हैं और आसवासन पत्र साइब को हमारा मित्र खेल पूद में अगर पीझे रहा गया हो तो उसे आसवासन देंकर आसवासन पत्र हम भीजते हैं और उन्हें ये भी करते हैं कि अब की बार कोई बाद नहीं लेकिन दुबारा ऐसा नहूँ और तुम भीज्वर ने तुम आगे आओ एसे आप अस्वासन पत्र भी अगर चात्र पुष्ट्यल में रहते हैं तो वह जब पार्शा राओं में परियापक कायोजुन होता है उस्वक्त ठाट्र अपने श्यात्र अपने पिता से अनुमती मांग भीजते हैं जब पत्र लिखते हैं लेकिन अनुमती पत्र और प्राठ्या पत्र एसी सेनी का जो है यह पत्र अभीकारियों उनसे सब्बंधी मांगरों में शिकायत करने में लिए यह लिखे जाते हैं कालिया रही जैसे कि सायद कई छात्रों को पता होगा है कि अपने मुहले में या अपने नुदर में अपने मुहले में या अपनी सेवी में या अपने नद्दिक के इसे भी जहां बंदगी पहली है और उस वक्त तो जैसे कि हम चांते हैं अपनाबाद सब्ड़े जैसे बहुत बड़े सब्ड़े जाते हैं तो मिंसिपर कॉर्परेशन के अधिकारियों को जब ने यह लिखना पड़ता है पत्र तchae कार्यादे पछर दि अधिकारियों को लिखा जाता है इस सब्रतु दिखें जैसे कि किसी भी चात्र के पिता का व्यूसाय बहुत बड़ा व्यूसाय हो या किराएं जैसा तर्णों इन किराना श्टॉल पर जब तुम्हें बस्तु मंदवानी है तो इस बस्तु मंदवाने के लिए भी आप साइक पत्र का उप्योग करते हैं या किया जाता है कापड का कोई व्यापारी हो तो यह व्यापारी जो बड़े-बड़े जो कापड मुखाते हैं तो इन खपड़ों के लिए जब पत्र फेजना बढ़ता है इस ठंग से पत्र का यहां पूले किया लिए वह पत्र किसी भी च्हक्रत्रक दू्सरे अपने बिक्रत पोला के तो जिससे लिखना है उसका जो है उसका जाहां जिसे भीजना ना तो यहां गिना में आपडिकरनी है है और उसका चालिकर्णम बाहि और लिखना आए और जब लिखने वाला रहे वह अंतिम प्र नाव जैसे कि यह दे बता है जो यह अनुमति पात्र दा जब चाइब स्वल्ड में है और उन्हें परिया परिटार के जाना है तो अपने पिता से उन्हें पत्र लिखना है तो किसे लिखा जाता है जब छोटों के लिए तुम लिखते हो तब तुम लिखोगी लेकिन तुम से बड़े जो लोग है उनके लिए अगर पत्र लिखना है तो आप तो तुम और आप सरोणाम का इस्तिमार तुम और आप आप शर्वणाम को है तूम और आप सरोणाम का उपयोग किया डाता है छोटे वाजर तुम और बड़ों के इले आप शर्वणाम का उपयोग किया जब लेकिन यहां अभूंई cotton पत्र ने जो बात करता हम है तो चात्र आपने पिता को लिखेंगे तो वह ऐसा लिखेंगे कि बाई और पुझ्या पिता जी कि साधर प्राम और जो पत्र नहीं है इसका पत्र ज्यादा बढ़ा नहीं होना चीए कम पंकतियों में लिखा जाना चाहिए जिससे सामने वाले को लिखेंगे कि अलोचना है कि या कोई पन्यास है इसा भाव नक्रकट हो तो पत्र की बात आती है तो पत्र इस ठंग से लिखते माता पुत्र को जब लिखती है तो वह चिरण जी पुत्र के नाम से लिखती है और वह अंतीन जब पुत्र लिखता है वे अपना अध्यांकारी पुत्रत पुत्र को जब लिखती है और पत्र लिखने के लिए सबी छात्रों को जब लिखती है और पत्र लिखने के लिए अध्यां को कभी-बी अपने मित्रों को पत्र लिखने का प्रक्रत करना है तो पत्र लिखना है और पत्र लिखने में के लिए तुम्हें दिल्चस्विवी रखना है पत्र हमारे पुष्टिगा। दिया हुआ तो इस कुछ दिगामें दिये घर मैं निमंत्रम पत्र भी ऐस्य संघ मत्र पत्र भी a। अनुबति मत्र भी प्रात्ना पत्र भी ए कारीया भी पत्र हुआ और ह। जैप तो सब्सीन तुम्हीड के लिखन आ घ्रण सम स्थात्रों को घंड Chief काam हैं पत्र की बात जब संबंद आता है अभीवादन कैसे दिखा दाता है अंतिम जैसे के अन्यांकारी पुत्र जब छात्र अपने गुरुजी को लिखता है तो परंपुजिय या नमस्कार गुरुजी परंपुजिय गुरुजी ऐसे ठंक से लिखते हैं अंतिम जब शातना निखता है तो पलता है अपना अन्यांकारी सिश्य रमेश आया वैश इटंक से पुत्र लेगर के बार हम यहाँ डायरी लेगर केुजी Lawrence करें गुद करमें हैं पॉह में सब्सके कुश्ष अपने जीवन की जो गाथा बनाना चाहता है तो डायरी हरोद लिखी जाते है हर दिन उसको दैनन्दी नी और दैनी की डायरी तो अंग्रेजी सब्द है लेकिन हिंदी में हिंदी में उन्हें या उसे हिंदी में उसे दैनन्दीली या दैनी की लिखी जाती है परिक्सामें पुछते हैं कि डायरी ने कोई हिंदी में कंसे सब्द से उन्हें पुकारा जाता है कि दैनी की में जो डायरी है डायरी लिखन में पुरे दिन का विवरण आ जाता है पुरे दिन में किसी ने क्या आम किया है क्या अच्छा किया है या मुरा किया है यह सब दैनन्दीली में लिखते हैं तो उसको डायरी लिखन की जो विशिता हैं तो डायरी लिखन का विवरान कि सरल होना चाहिए करंबद्ध होना चाहिए और सबल दीखन की लाप भी है विशिता है विशिताएं कि यह किसी टिंपा टिंपाड़ी में या तिका टिंपाड़ी जो है उसमें नहीं आना चाहिए और वह वास्ताविक ताहोणी चाहिए डायरिग वास्ताविक तालिक चाहिए उससे लाव यह होता है कि अगर व्यक्ति जब बड़ा हो जाए चोटे से लेके बड़े तक पुरा जीवन की आत्मत रधा जो है मतलब उसका व्युद्रान जो है वह दैद दिने में उसने लिखा है तो इससे राव होता है कि उसले गुरा जीवन का विए नायों मालुम होता है है और भाच के वह वहाँ ऐसाएद असन्तोष लहीं होगाँ इस garlic जाती है और साप्तारीक भी लिखी जाती है पक्वन्राण पाक्सिक भी लिखी जाती है और मासिक भी लिखी जाती है तो डायरी लेकरन है पत्र लेकरन है यह सभी छात्रों को लिखना है तो सभी मेदर यहत्रा एक किसी कुई आपने लिफेपश्ग मोरम 3 जुगे सब्सक्राइब • पुर्थ या अपने लिफेट कोले केट में अगरक िendUST में 2% कम रन किये हैं तो उसके लिए अस्वासन पत्रवी हेता जुत NICK अपने प्रधाना पार्चारिय को या अध्यापपव को लिखना है तो कई दिनों की चुट्टी के लिए अपनी पुझ्य गुरूजी को भी इस धंक से पत्र लिख सकते हैं तो पत्र सभी छाक्रा को लिखना जरूरी है और समधना भी जरूरी है उसका ज्यान भी प्राप्त करना जरूरी है सभी छाक्रा पुझ्तिका में लिखे गए साथ पत्र को लिख कर और पढ़ कर याद करना होगा